जय हिंद friend, class ninth cbse board के सभी छात्रों को जय हिंद। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग यहाँ पर हिंदी ए और साथ साथ में हिंदी बी का यहाँ पर सैंपल पेपर आप लोगों को हम दिखाएंगे, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जो आपका हिंदी का पेपर होता है वो यहाँ पर आप लोगों का हिंदी का पेपर अस्सी नंबर का होता है और आपको यहाँ पर जो टाइम दिया जाता है वो आपका टाइम यहाँ पर तीन घंटे का समय दिया जाता है। तो आज हम लोग यहाँ पर हिंदी ए और हिंदी बी के जैसा आपका बोर्ड में पेपर आता है, मतलब कि जैसा आपका एग्ज़ाम में जो पेपर आएगा एनुअल या एनुअल जो पेपर आएगा एनुअल एग्ज़ाम में, तो उसके लिए यहाँ पर मोस्ट इम्पॉर्टेंट यहाँ पर ये आपका हिंदी ए और हिंदी बी का यहाँ पर पेपर आज मैं आपके सामने शो करूँगा। तो आप इस सैंपल पेपर को पूरा अच्छे प्रकार से रिवाइज कर लेंगे, क्योंकि ये सैंपल पेपर आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने इसमें वही क्वेश्चन रखे हैं जो कि लगातार दस वर्षों में क्वेश्चन आ चुके हैं। मैंने उन्हीं क्वेश्चनों से मिलाकर एक नया सेट बनाया है ताकि यहाँ पर हमारे बच्चों को पिछले साल क्वेश्चन जो रिवीजन करते हैं वो ना करना पड़े। तो यहाँ पर आप लोग इसको पूरा देखेंगे, हिंदी ए साथ साथ में आपको हिंदी बी का भी यहाँ पर पूरा पूरा हल यहाँ पर आपको बताया जाएगा। आपसे मोस्ट रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को जल्द से जल्द कर लें, सब्सक्राइब कर लें और अपने सही फ्रेंडों को शेयर भी कर दें। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर एक अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक पढ़कर निम्नलिखित आपको प्रश्न के उत्तर देने पड़ते हैं। तो यहाँ पर जो आपको यहाँ पर अनुच्छेद दिया गया है इसको आप अच्छे प्रकार से पढ़िए, तब आप यहाँ पर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दे पाएंगे। जैसा कि यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न कह रहा है, बहुमुखी लोगों के बारे में कौन से कथन सही हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे बहुमुखी लोग स्पर्धा से घबराते हैं। तो ये वाला स्टेटमेंट देखिए कौन से कथन है मतलब कि सही है, तो ये आपसे पूछा गया है। इसके बाद हम लोग यहाँ पर देखेंगे दूसरा वाला देखेंगे, बहुमुखी लोग आलोचना से नहीं डरते हैं। इसके बाद बहुमुखी लोगों की पूछ परख बहुत कम होती है। बहुमुखी लोगों के असफल होने की आशंका नहीं होती है। तो यहाँ पर क्या करा, कौन से कथन सही हैं। तो यहाँ पर हमारा पहला और दूसरा जो यहाँ पर कथन है वो बिल्कुल सही कथन है। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर का वाला बिल्कुल सही जवाब होगा, का वाला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पर कह रहा है, विश्व शब्द का गद्यांश में से चुनकर पर्यायवाची शब्द बताना है। मतलब कि जो गद्यांश में विश्व का जो पर्यायवाची शब्द आया हो वो आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर जब गद्यांश को रीड करेंगे तो यहाँ पर आपको दुनिया विश्व का पर्यायवाची यहाँ पर ये निकल कर आएगा।
इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, कह रहा असफल प्रतिभाशाली किस रोग से पीड़ित माने जाते हैं? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है। ये आपके लगभग हर एक जो यहाँ पर अनुच्छेद है, ये हर एक बार परीक्षा में कई कहीं ना कई बार कई बार पूछा जा चुका है। तो इसका हमारा सही जवाब क्या होगा? विंची सिंड्रोम। क्या होगा? विंची सिंड्रोम। यहाँ पर हमारा सर करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? विंची सिंड्रोम। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है, एक के सादे सब सदे और सब सादे सब जाए नामक मंत्र किस क्षेत्र में प्रभावी है? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब क्या होगा? यहाँ पर हमारा सही जवाब होगा प्रबंधन क्षेत्र में। तो ऑप्शन नंबर का वाला यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। इसके बाद कथन यहाँ पर पाँच, तो यहाँ पर आपको स्टेटमेंट दिया गया, साथ साथ में आपको यहाँ पर रीजन भी दिया गया है। तो यहाँ पर हमारा पहला कह रहा है, बहुमुखी प्रतिभा से व्यक्ति का नुकसान होता है। बहुमुखी प्रतिभा वाले व्यक्तियों की उत्सुकता दूर क्षेत्र में हाथ आजमाने को बाध्य करती है। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे हमारा कथन सही है या कारण सही है। तो यहाँ पर जब आप लोग इसको देखेंगे तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पर का वाला का वाला यहाँ पर सही है। यहाँ पर देख लीजिए कथन यहाँ पर जो ए है बहुमुखी प्रतिभा से व्यक्ति का नुकसान होता है। तो यहाँ पर आप लोग हमारा देखेंगे तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए वाला बिल्कुल सही होगा। कौन सा होगा? ए वाला बिल्कुल सही जवाब होगा, का वाला। कथन ए सही है और कारण कथन ए की सही व्याख्या करता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर का वाला सही जवाब होगा। क्योंकि यहाँ पर देखिए जब आप इसको पढ़ेंगे आप कहेंगे बहुमुखी प्रतिभा व्यक्ति का नुकसान होता है। क्यों होता है? क्योंकि वो लोग हमेशा एक ओवर कॉन्फिडेंस में रहते हैं कि उनको हर एक चीज़ आती है, इसलिए यहाँ पर उनका नुकसान हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है, अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक पढ़िए, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर आप जो अनुच्छेद दिया गया इसको आप सही प्रकार से पढ़ेंगे तभी आप यहाँ प्रश्नों के उत्तर दे पाएंगे। तो यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है, कवि गुनाहों से सौ बार हारा हारा है लेकिन वह लड़ा है। तो किस प्रकार से लड़ा है? तो यहाँ पर वो आपको बताना है कैसे लड़ा है, उठ उठ कर लड़ा है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर का वाला सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सेकंड है, कवि ने अपनी असफलताओं को पराजित किया है। तो यहाँ पर हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर का वाला, गुनाहों से लड़कर हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। इसके बाद यहाँ पर डूबा हूँ हर रोज किनारे तक आ आकर का अर्थ है कवि। कवि ने इसका क्या अर्थ बताया, इसका क्या अर्थ कवि ने अपने शब्दों में बयां किया है? तो क्या हो जाएगा? असफलता के समीप आकर भी सब असफल हुआ। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर गा वाला सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फोर है, मैं अपनी सुंदरता इस तरह हमारी पंक्ति में, पंक्ति द्वारा कवि के व्यक्तित्व की इस विशेषता का पता चलता है कि उसने उसने विजय प्राप्त की है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट जो ऑप्शन होगा, मतलब कि कवि का कौन सा व्यक्तित्व है जिसके कारण यहाँ पर उसकी विजय प्राप्त हुई, तो यहाँ पर वो ऑप्शन आपको बताना है। तो यहाँ पर हो जाएगा हार ना मानकर लगातार संघर्ष। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर गा वाला सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद प्रस्तुत काव्यांश से कवि का क्या आशय है? इसके बाद यहाँ पर आपको चार विकल्प दिए गए होंगे। तो यहाँ पर हमारा इसका आशय क्या है? इसका यहाँ पर हमारा आशय है मनुष्य को असफलताएँ देखकर घबराना नहीं चाहिए। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर का वाला सही जवाब हो जाएगा। ये बिल्कुल सही बात है कि हमें अपने जीवन में किसी भी मुसीबत से नहीं घबराना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर आपको कह रहा है निर्देशानुसार उपसर्ग और प्रत्यय पर आधारित पाँच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित में से किस शब्द में इत प्रत्यय प्रयुक्त नहीं हुआ है? इत प्रत्यय प्रयुक्त नहीं हुआ है। तो यहाँ पर हमारा सही जवाब हो जाएगा इंसानियत। इंसानियत में इत शब्द का जो प्रत्यय प्रयोग नहीं हुआ है। इसके बाद नयन शब्द में कौन सा प्रत्यय है? नयन शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो यहाँ पर हो जाएगा अन्न। क्या हो जाएगा? अन्न। इसके बाद बदबू में, बदबू शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बद। क्या हो जाएगा? बद यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर करा प्रवचन। प्रवचन शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? तो किसका गया? प्रा प्रा प्राधन वचन। प्राधन वचन ये हो जाएगा हमारा उपसर्ग। प्रा हमारा क्या हो जाएगा? उपसर्ग। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है, कह रहा है प्रत्युत उन्पत्तिमति में कौन सा उपसर्ग है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा प्रति। क्या हो जाएगा? प्रति हमारा यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर कह रहा है निर्देशानुसार समास पर आधारित पाँच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर कह रहा है कुल श्रेष्ठ समस्त पद में समास है।
तो यहाँ पर आप लोगों को समास बताने हैं। तो यहाँ पर कुल श्रेष्ठ में हमारा कौन सा समास होगा? तत्पुरुष समास होगा। कौन सा होगा? तत्पुरुष यहाँ पर हमारा इसका समास होगा तत्पुरुष। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर टू है। तो क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पर कह रहा है, कन्यादान में कौन सा समास है? यहाँ पर क्या पूछ रहा है? कन्यादान में कौन सा समास है? तो यहाँ पर आपको बताना कन्यादान में कौन सा समास है। तो कौन सा होगा? तत्पुरुष समास। कौन सा होगा? तत्पुरुष समास। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है, घन के समान श्याम है जो अर्थात श्री कृष्ण समास विग्रह के लिए उचित उचित समस्त पद और समास का नाम दिए गए विकल्पों से चुनिए। तो यहाँ पर घन के श्याम है जो अर्थात श्री कृष्ण, तो यहाँ पर आपको समास विग्रह के लिए, तो यहाँ पर हमारा समास जो होगा, जो हमारा ओरिजिनल शब्द होगा वो हमारा क्या होगा? घन श्याम। क्या होगा? समस्त पद क्या होगा? घनश्याम। और समास का नाम क्या होगा? बहुव्रीहि समास। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ग वाला सही जवाब होगा। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर चार है। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, इस इस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं और समास विग्रह के समय समुच्चय बोधक अव्यय और तथा या अथवा आदि का प्रयोग किया जाता है। तो किसमें प्रयोग किया जाता है? तो ये हमारा प्रयोग किया जाता है द्वंद्व समास में। किसमें किया जाता है? द्वंद्व समास में। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है, किस समास के दोनों शब्दों के समानाधिकरण होने पर कर्मा कर्मधारय समास होता है? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास। क्या हो जाएगा? तत्पुरुष यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर कह रहा है, निर्देशानुसार अर्थ की दृष्टि से वाक्य भेद पर आधारित पाँच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो यहाँ पर पहला कह रहा है, अर्थ की दृष्टि से वाक्य के भेद बताइए। जब तक लॉकडाउन समाप्त नहीं होगा तब तक विद्यालय नहीं खुल सकेंगे। तो यहाँ पर हमारा क्या होगा? संकेत वाचक वाक्य। किस प्रकार का वाक्य है? यहाँ पर एक प्रकार का संकेत दिया गया, जब तक लॉकडाउन समाप्त नहीं होगा तब तक यहाँ पर हमारे स्कूल नहीं खुल सकेंगे। तो यहाँ पर एक प्रकार के संकेत आदमी ने कहा है कि भाई साहब देखो, अगर लॉकडाउन नहीं खुलेगा तो लॉकडाउन अगर समाप्त नहीं होगा तो यहाँ पर हमारे स्कूल भी नहीं खुल पाएँगे। तो ये एक प्रकार का संकेत है। तो यहाँ पर हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? संकेतवाचक। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है, मैं कल जयपुर गया था। तो किस प्रकार का वाक्य है? तो मैं कल जयपुर गया था। तो कैसा हमारा है? विधानावाचक। किस प्रकार का है? विधानवाचक, यानी कि ऑप्शन नंबर घ वाला यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद आह आहा, इतना सुंदर फूल देखकर मन प्रसन्न हो उठा। तो ये किस प्रकार का वाक्य है? ये हमारा विस्मयवाचक वाक्य है। किस प्रकार का है? विस्मयवाचक वाक्य है। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर चार है, कह रहा है झूठ मत बोलो। तो झूठ मत बोलो ये हमारा किस प्रकार का वाक्य है? निषेधवाचक प्रकार का हमारा वाक्य है। इसके बाद तुमने तो मेरा मन जीत लिया किस प्रकार का वाक्य है? तो ये हमारा किस प्रकार का वाक्य है? विस्मयादि बोधक। किस प्रकार का है? विस्मयादि बोधक ये हमारा वाक्य होगा। इसके बाद निर्देशानुसार अलंकार पर आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर देना है। तो यहाँ पर कह रहा है बरसत बारिद बूंद गाई, तो इसमें कौन सा अलंकार होगा? इसमें यहाँ पर हमारा अलंकार देखो यहाँ पर बा बा बा, जब यहाँ पर किसी शब्द की बार बार पुनरावृत्ति होती है तो यहाँ पर हमारा अनुप्रास अलंकार होता है। कौन सा होता है? अनुप्रास अलंकार होता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सेकंड कह रहा है तो पर वारो उर्वासी सुन राधिके सुजान, तू मोहन के उर्वासी हे उर्वशी समान। तो यहाँ पर पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर हमारा अलंकार कौन सा है? यहाँ पर हमारा यमक अलंकार है। कौन सा अलंकार है? यमक अलंकार। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है यह देखिए अरविंद शिशु वृंद कैसे सो रहे हैं, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर आपको बताना पंक्ति में कौन सा अलंकार है। तो यहाँ पर हमारा अलंकार होगा उपमा अलंकार। कौन सा होगा? उपमा अलंकार। कौन सा होगा? उपमा अलंकार। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है। तो क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर कह रहा है पायो जी मैंने राम रतन धन पायो में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि इसमें कौन सा अलंकार है। तो यहाँ पर जो हमारा अलंकार है वो यहाँ पर हमारा रूपक अलंकार है। कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार है। इसके बाद सपना सपना समझकर भूल न जाना, इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें हमारा अलंकार कौन सा है? यमक अलंकार। कौन सा है? यमक अलंकार। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर आपको दोनों, पहली बात आपको जो आपको यहाँ पर अनुच्छेद दिया गया है सबसे पहले आप इसको अच्छी प्रकार से पढ़ेंगे तभी यहाँ पर आपको जो नीचे मैं वाक्य बोलूँगा वो आपको यहाँ पर समझ में भी आएगा।
तो यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन पूछा गया है, दड़ियल व्यक्ति कौन था? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब हो जाएगा एयर गन्स। मतलब कि यहाँ पर हमारा सही जवाब पूछा गया कि दड़ियल व्यक्ति कौन था? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब हो जाएगा एक बाधिक। क्या हो जाएगा? एक बाधिक अर्थात कसाई, यानी कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर का वाला सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद दोनों बैल दड़ियल के साथ चलते हुए क्यों कांप रहे थे? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब हो जाएगा, उन्हें डर था कि वह उन्हें सब अब मार डालेगा। ऑप्शन नंबर का वाला हमारा सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पर है, बैलों को किनका जीवन अधिक सुखमय लगा? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा राह में मिले गाय बैलों का झुंड का। तो ऑप्शन नंबर खा वाला हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार है, तो क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर कह रहा है दोनों बैलों की चाल अचानक तेज क्यों हो गई? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, उन्हें लगा कि वे जिस रास्ते से जा रहे हैं वह परिचित है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर गा वाला सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर कह रहा है, दुर्बलता में क्रमशः उपसर्ग और प्रत्यय कौन कौन से हैं? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब हो जाएगा, दुर्बलता में दूर होगा और तथा यहाँ पर प्रत्यय हो सकता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर गा वाला सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर एट है, तो क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर कह रहा है कि गद्य पाठों के आधार पर निम्नलिखित दो बहुविकल्पीय प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर लिखिए। सालिम अली ने बचपन में गौरैया को किससे घायल किया था? तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा एयर गन से। किससे किया था घायल? एयर गन से घायल किया था। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है प्रेमचंद के फटे जूते पाठ के संदर्भ में टीला किसका प्रतीक है? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब हो जाएगा सामाजिक रूढ़ियों का। क्या हो जाएगा? सामाजिक रूढ़ियों का। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर कह रहा है अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक निम्नलिखित पढ़कर यहाँ पर आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर आपको पहला प्रश्न पूछ रहा है, कबीर के अनुसार, कबीर के अनुसार, कबीर के अनुसार किसके कारण पूरा संसार भक्ति के वास्तविक मार्ग को भूल जाता है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा पक्ष विपक्ष के कारण। यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर खा वाला सही जवाब होगा। हरि भजन के लिए किस भावना का होना आवश्यक है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा मन की निष्पक्षता की भावना। कौन सी होगी? मन की निष्पक्षता की भावना, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर घा वाला सही होगा।
इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, तो यहाँ पर कह रहा है निरपरख होई के हरि भजय सोई संत सुजान पंक्ति में पंक्ति है का क्या आशय है? तो यहाँ पर हमारा आशय क्या है? मनुष्य को बिना किसी पक्ष विपक्ष के भक्ति का मार्ग अपनाना चाहिए, तो ये भी बिल्कुल सही है। मनुष्य के मनुष्य को बिना किसी तर्क वितर्क के भगवान का भजन करना चाहिए, ये भी बिल्कुल बात सही कही गई। निष्पक्ष भक्ति करने वाला ही सच्चे अर्थों में संत कहलाता है। तो यहाँ पर हमारे तीनों स्टेटमेंट सही हैं, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ग वाला सही जवाब होगा। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर चार है, तो क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर कह रहा है सच्चा ज्ञानी कौन कहलाता है? तो यहाँ पर हमारा सच्चा ज्ञानी कौन कहलाता है? जो बैर भाव से दूर रहकर ईश्वर का भजन करता है। इसके बाद सोई संत सुजान में कौन सा अलंकार, देखो सा सा सा, तो कौन सा अलंकार होगा? अनुप्रास अलंकार। कौन सा होगा? अनुप्रास अलंकार। सा सा सा, तो कौन सा अलंकार? अनुप्रास अलंकार। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन है, तो क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर कह रहा है पद्य पाठों के आधार पर निम्नलिखित दो विकल्पों, दो बहुविकल्पीय प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर लिखिए। तो यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न कह रहा है कि ग्राम श्री कविता के अनुसार प्रस्तुत कविता का स्वर है, तो क्या हो जाएगा? प्रकृति प्रेम, ऑप्शन नंबर गा वाला यहाँ पर हमारा सही जवाब होगा। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है लोगों को बच्चा का काम, लोगों को बच्चों बच्चों का काम पर जाना अटपटा क्यों नहीं लगता था? क्योंकि वो यहाँ पर कैसे लोग थे? संवेदनशील हो गए थे। कैसे हो गए थे? संवेदनशील, मतलब कि बिल्कुल शून्य हो गए, उन्हें कोई मतलब नहीं क्या हमारे यहाँ हो रहा है। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है गद्य पाठों के आधार पर निम्नलिखित चार प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर लगभग आपको 25 से 30 शब्दों में लिखना है। तो यहाँ पर आपको गद्य को पढ़ लेना है। तो यहाँ पर जैसे कि हमारा पहला प्रश्न कह रहा है कि यह यात्रा राहुल जी ने 1930 में की थी, आज के समय यदि तिब्बत की यात्रा की जाए तो राहुल जी की यात्रा से कैसे भिन्न होगी? तो यहाँ पर आपको लिखना होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सेकंड कह रहा है आपकी दृष्टि से वेशभूषा के प्रति लोगों की सोच में आज क्या परिवर्तन आया है? क्वेश्चन नंबर तीन, ताई साहिबा के उदाहरण द्वारा महादेवी वर्मा ने क्या संदेश देने का प्रयास किया है? इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है लेखक श्यामाचरण दुबे के अनुसार हम दिग्भ्रमित और अन्य से निर्देशित क्यों हैं? तो यहाँ पर आपको चारों प्रश्नों के उत्तर देने हैं।
इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है, पद्य पाठों के आधार पर निम्नलिखित चार प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर लगभग 25 से 30 शब्दों में देने हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न कह रहा है, वाक्य में रस्सी किसके लिए प्रयुक्त हुआ है और कैसी, वह कैसी है। मेघ आए कविता में प्रयुक्त आंचलिक शब्दों की सूची बनाइए। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है, शासन की करनी भी काली के माध्यम से लेखक ने किस करनी की ओर संकेत किया है। क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर कह रहा है, श्री कृष्ण की मुरली की धुन सुनकर तथा उसकी मुस्कान से गोपियों की मनोदशा कैसी हो जाती थी। तो यहाँ पर आपको चार में से किन्हीं तीन प्रश्नों का हल आपको उसका आंसर लिखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर थर्टीन है, पूरक पाठ्य पुस्तक के पाठों पर आधारित निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों को लगभग आपको पचास से साठ शब्दों में लिखने हैं। तो यहाँ पर आपको केवल दो सब दो प्रश्नों के आंसर लिखने हैं। यहाँ पर आपको दो प्रश्नों के आंसर लिखने हैं, तो आपके कोई यहाँ पर दो प्रश्नों के आंसर यहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यहाँ पर कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है शहरी जीवन, शहरी जीवन। तो यहाँ पर आपको कह रहा है कि शहरी जीवन कल्पना और यथार्थ विषय पर दिए गए संकेत बिंदुओं के आधार पर अनुच्छेद लिखिए। तो यहाँ पर जस्ट लाइक आपको एक निबंध लिखना है छोटा सा, अथवा मैं आप यहाँ पर कह रहा है कि आत्मनिर्भरता के विषय पर लगभग 80 से 100 शब्दों में अनुच्छेद लिखिए। और इसका भी अथवा कह रहा है कि यहाँ पर मेरे सपनों का देश विषय पर दिए गए संकेत बिंदुओं पर आधार पर अनुच्छेद लिखिए, देश और वासियों का अनोखा संबंध। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है आप लोगों से मेरी कल्पना का देश खूबियाँ और मंजिलें, देश का निर्माण में बतौर नागरिक मेरा योगदान, हमें किन प्रयासों की ज़रूरत है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है आपके विद्यालय में वृक्षारोपण समारोह संपन्न हुआ है, इसका वितरण देते हुए हमें देते हुए किस समाचार पत्र संपादक को यहाँ पर आपको एक पत्र लिखना है। अस्सी से सौ शब्दों में पत्र लिखकर उसे प्रकाशित करने का अनुरोध कीजिए। अथवा मैं यहाँ पर आपसे कह रहा है आपका छोटा भाई भाई छात्रावास में रहकर पढ़ाई कर रहा है, उसने अप, आपके परीक्षा की तैयारी के लिए मार्गदर्शन करना चाहा तो परीक्षा की तैयारी की सलाह देते हुए पत्र लिखिए। तो यहाँ पर आप लोग पहले हम आपको पंद्रह के आपको ये बता दे रहे हैं आपको यहाँ पर किस प्रकार का निबंध लिखना है। तो आप लोग यहाँ पर एक प्रकार का निबंध देख लीजिए।
तो यहाँ पर आप लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को आपको निबंध किस प्रकार से लिखना है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से आप लोगों के लिख रखा है ताकि यहाँ पर हमारे किसी भी छात्र को दिक्कत ना हो। इसके बाद जो अथवा मैं आपसे कह रहा था, तो अथवा आप देख लीजिए, अथवा में आपको इस प्रकार से लिखना है। ये आपका भाई आपको उसको बताना कि भाई भाई मेरे अच्छे से पढ़ाई कर, आपका रिजल्ट आ जाए बढ़िया सा। तो आप लोग भी इसी प्रकार से पढ़ाई की ताकि आपकी, आपके बड़े भाई खूब प्रसन्न हो। तो हम लोग क्वेश्चन फिफ्टीन के आंसर देख चुके हैं। अब हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। जब मैंने अंतरिक्ष में कदम रखा, विषय पर लगभग सौ से एक सौ बीस शब्दों में आपको एक लघु कथा लिखनी है। इसके बाद अथवा में यहाँ पर कह रहा है कि आप, आप बतौर अध्यापक कार्यरत हैं, लेकिन आप किसी कारण से अपना व्यवसाय बदलना चाहते हैं। नौकरी से त्याग पत्र देते हुए विद्यालय प्रमुख को अस्सी शब्दों में ईमेल लिखिए, अपना नाम प्रेरणा प्रतीक है। इसके बाद क्वेश्चन सेवनटीन कह रहा है, देश में व्याप्त भ्रष्टाचार पर मोहित और राहुल दो मित्रों के बीच होने वाले संवाद को लगभग आपको यहाँ पर पचास शब्दों में लिखना है। इसके बाद अथवा में यहाँ पर कह रहा है, विद्यालय की छुट्टी के उपरांत फुटबॉल खेल फुटबॉल खेलना सीखने की विशेष कक्षाएँ आयोजित की जाएँ, की जाएंगी। इच्छुक पद इच्छुक स्टूडेंट द्वारा अपने नाम देने हेतु सूचना पट के लिए एक सूचना लिखनी है। तो ये था हमारा class ninth cbse board के हिंदी ए का पेपर। तो आप लोग इसको अच्छे प्रकार से पढ़ेंगे। जस्ट आपको यहाँ पर हिंदी बी का भी आपको इसी के बाद आप लोगों को हिंदी बी का पेपर हम जल्द से जल्द अपलोड कर देंगे, उसे भी आप लोग देख लेंगे। ये आपका हिंदी ए का था। इसके बाद आपको यहाँ पर हम लोग हिंदी बी का भी हम वीडियो अपलोड कर देंगे, उसको भी आप लोग अच्छे प्रकार से देख लीजिए। अगर आपको यहाँ पर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो में कमेंट जरूर करें। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक कि आप सभी लोगों को जय हिंद।